हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे waaree renewables की ट्रेंड लाइन के संकेत आप देख सकते हैं। और इससे भी पहले अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसके ऊपर waaree renewables के ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं और टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। हमारे दूसरे वीडियोस भी देखा जरूर करें। ये कल का स्टॉक है इंडोर एमिनिस, और आज इसके अंदर जो है पाँच परसेंट की तेज़ी इसको आप देख सकते हैं। सो ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। जैसे ही कोई अच्छे स्टॉक हमारे रडार के ऊपर आते हैं तो वो जो है हम शेयर करते हैं। और देखिए कुछ शेयर्स के अंदर जो है तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है और कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या ना ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस को देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें। आज भी अगर कुछ अच्छे स्टॉक हमारे रडार के ऊपर आएंगे तो वो भी हम शेयर करेंगे। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेंड लाइन की अगर माने तो यहाँ पर एक ये हायर लो की ट्रेंड लाइन यहाँ पर अगर जो है बनी हुई है और ऊपर की ट्रेंड लाइन लोअर हाई की। तो यहाँ पर जो है इस लेवल को अगर ब्रीच होता है तो ब्रेकआउट आ सकता है, यहाँ से ब्रेकडाउन। कहीं ना कहीं जो है अब ये इसका दायरा जो पहले बड़ा था अब वो छोटा हो रहा है, तो या तो ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन हो, होने के चांसेस यहाँ पर जो है वो दिख रहे हैं। और टेक्निकल चार्ट जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। सपोर्ट और जो रजिस्टेंस होते हैं उसके ऊपर आप नज़र बना के रख सकते हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि मीडियम टू लॉन्ग टर्म की बात करें तो एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन हाँ ये शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रह सकती है। और अभी जो है यहाँ पर जो दिख रहा है सपोर्ट की अगर बात करें तो चौदह सौ बीस या तीस रुपये के आसपास का जोन, रजिस्टेंस की बात करें तो तकरीबन पंद्रह सौ सत्तर अस्सी का जोन। इस हफ्ते जो है पंद्रह सौ अस्सी के आसपास का इसने शायद हाई बनाया था। सो ये ट्रेंड लाइन को आप खास देखें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है। और कल भी इसके ऊपर चर्चा करेंगे, तो सब्सक्राइब तो जरूर कर ले हमारे चैनल को। अब यहाँ पर ज़रा देखें पंद्रह मिनट का चार्ट आज के दिन हुआ गया पंद्रह सौ दस के आसपास, पंद्रह सौ के आसपास दो बार इस लेवल के आसपास जो है रजिस्टेंस फेस किया, उसके ऊपर जाने के लिए तैयार नहीं ऐसा यहाँ पर लग रहा है। और अभी मेजर चीज़ यहाँ पर मुझे ऐसा क्या, क्या दिख रही है, वॉल्यूम इसका ज़रा देखें। पिछले दिनों में ये जब जो है वॉल्यूम के बाहर से कितना बढ़िया वॉल्यूम था, अभी थोड़ा सा वॉल्यूम कम हो चुका है। तो ऐसा लग रहा है कि बाजार को किसी बात का हो सकता है कि वेट हो, क्वार्टरली रिजल्ट का भी वेट हो कि जो, अ, मतलब कि हो सकता है। अब अगले महीने ही जो है कंपनियों के, अ, क्वार्टरली रिजल्ट भी आने लगेंगे, तो हो सकता है इसके भी रिजल्ट आए या फिर उसके बाद के महीने में आए, तो उसका भी। और साथ साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है, तो वो भी हम देखेंगे, उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। वीकली चार्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइव और नाइन वीक का मूविंग एवरेज, ये लेवल अगर पार होता है फिर भी उसके बाद एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। पिछले काफ़ी हफ्तों से ये कि कैंडल पूरे हफ्ते की कैंडल है, इसके लगातार नीचे बना हुआ है ये। इस हफ्ते ये बुल्स इसके अंदर हो क्या रहा है, ऐसा लग रहा है कि बुल्स जो है वो ऊपर खींचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बेयर्स जो है वो ल-, इसको खींच कर नीचे ले आते हैं। इस हफ्ते की अब आपने देखा कि हाई जो है पंद्रह सौ पिचासी का बनाया, पाँच हफ्ते के मूविंग एवरेज के ऊपर भी निकला, लेकिन नाइन वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर नहीं निकल पाया। साथ साथ फ्राइडे तक आते आते इस इन दोनों ही लेवल्स के ऊपर ये क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है। ऊपर तो जाता है लेकिन वापस से नीचे खींच कर ले जो है वो ले आते हैं। तो इस लेवल के ऊपर अगर ये क्लोजिंग देते तो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। और इसको जो है फास्ट मूविंग एवरेज भी कह सकते हैं। अब यहाँ पर अगर देखें डेली चार्ट के ऊपर बुलिंजर बैंड लगाया है तो ये इंडिकेटर भी काफ़ी यूजफुल रह सकता है।
नीचे से ऊपर गया। अब यहाँ पर हो क्या रहा था कि पिछले दिनों में, कल के दिन की अगर बात करें तो ये जो इसकी मिडल लाइन है उस लेवल के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश हो रही थी, लेकिन आज इसके नीचे क्लोजिंग दी है। तो अब यहाँ पर थोड़ी सी नीचे जाने की संभावना हो सकती है, लेकिन बाउंस बैक देता है तो अच्छा रह सकता है। निचली लाइन अभी इसकी 1400 के आसपास है, तो पहला सपोर्ट का काम यह लेवल जो है कर सकता है। अगर इस लेवल के ऊपर चला जाता है, 1500 को सक्सेसफुली पार कर देता है, तो शॉर्ट टर्म की बात करें तो फिर 1600 तक जाने की संभावना रह सकती है। अगर वो लेवल भी ब्रीच हो जाए तो अच्छा रह सकता है, जैसे कि हमने देखा फाइव और नाइन वीक का मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दे दे इस फ्राइडे तक तो अच्छा रह सकता है। आर एस I forty three के आसपास है, तो वो चीज़ यहाँ पर अच्छी दिख रही है। सपोर्ट एरिया जो है इसका वो करीब दिख रहा है। कई बार इस स्टॉक ने जो है एक ट्रेडिंग का मौका दिया है, जैसे कि यहाँ पर आया था जब आर एस I twenty two के आसपास आया था, थर्टी से नीचे आया था, एक तेरह सौ से सोलह सौ पचास तक गया था। अच्छी खासी अगर परसेंटेज के अंदर देखे तो इसके अंदर एक बाउंस बैक देखने को मिला था। फिर यहाँ पर भी एक अच्छा खासा बाउंस बैक था, शायद पाँच से दस परसेंट के आसपास का। छोटे टाइम में, शॉर्ट टर्म में इतने रिटर्न मिलते हैं तो वो भी कम नहीं कह सकते उसको, ऐसा मुझे लग रहा है। इक्कीस दिन का जो मूविंग एवरेज है पंद्रह सौ अट्ठाईस के आसपास है। ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। इसके ऊपर ये टिकने लगे तो अच्छा रह सकता है कहीं ना कहीं, क्योंकि यहाँ पर भी कई बार इसने इस लेवल के ऊपर टिकने की कोशिश की है तो भी जो है स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। सो अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। चौदह सौ तिरासी का प्राइस है अभी इसके अंदर। जैसे कि हमने बात की, ये जो वो हमने ट्रेंड लाइन देखी ऊपर और नीचे की इस तरीके की, तो ट्रेंड लाइन की अगर बात करें तो अगर नीचे यहाँ पर हो ही ये रहा है, और अगर एक चीज़ समझने लायक है, जो सपोर्ट और रजिस्टेंस होते हैं वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। अगर एक सपोर्ट नीचे की तरफ टूटता है तो उसके बाद का सपोर्ट होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। एक रजिस्टेंस अगर ऊपर की तरफ टूटता है तो उसके बाद का जो रजिस्टेंस होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है, कोई भी स्टॉक हो, ऐसा मुझे लग रहा है। तो इन सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर नजर बना के रख सकते हैं। ट्रेंड लाइन का अगर जो है ब्रेकडाउन हुआ तो और गिरावट आ सकती है, ब्रेकआउट हुआ तो और तेजी की संभावना रह सकती है। अभी फिलहाल ऐसा यहाँ पर लग रहा है कि थोड़ा सा जो है नीचे आने की संभावना हो सकती है। हाँ, अगर कुछ लेवल्स को ये पार नहीं करता तो लेवल्स कौन कौन से हो सकते हैं वो हम देखेंगे। पहले हम सपोर्ट की बात कर लेते हैं तो नज़दीकी जो सपोर्ट दिख रहा है एक तो चौदह सौ बीस रुपये के आसपास का जोन, उससे पहले ये आज का जो लो है वो, और उसके नीचे जो है तेरह सौ पचास से लेकर उसके बाद बारह सौ पचास और बारह सौ का लेवल, ये लेवल जो है थोड़े से दूर है बारह सौ पचास बारह सौ, लेकिन नज़दीकी सपोर्ट इसके ये दिख रहे हैं। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन इसका पंद्रह सौ बीस, उसके बाद जो है तकरीबन पंद्रह सौ पचास का लेवल, ये लेवल अगर दोनों ही पार होते हैं फिर इसके अंदर वो जो है स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। उसके बाद जो है ये साढ़े सोलह सौ का लेवल अगर ये पार हो जाता है फिर अठारह सौ से दो हज़ार तक जा सकता है, ऐसा लग रहा है। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन के ऊपर नजर बना के रख सकते हैं और कल वापस से इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे दूसरे वीडियोस भी आप देख सकते हैं। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.